आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Realme phone में डिस्प्ले एड्स को कैसे बंद करेंगे। गाइस अगर आपके पास कोई Realme का फ़ोन है, उसके अंदर आप कोई भी ब्राउजिंग करते हैं या फिर अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं, उस टाइम पर आपके मोबाइल की स्क्रीन पर बहुत सारी अलग अलग एड्स आती रहती है जिससे आप काफ़ी परेशान हो जाते हैं। और गाइस आप चाहते हो कि Realme phone में डिस्प्ले एड्स को कैसे बंद करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस डिस्प्ले एड्स बंद करने के लिए Realme phone में दो तीन स्टेप्स है जिसे कंप्लीट आप फॉलो करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहले तो गाइस आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल में जो सेटिंग है उसे ओपन करना होगा। अब जैसे सेटिंग ओपन करेंगे उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करना है और नीचे की साइड में आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा होगा गूगल वाला। तो यहाँ पर गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही गूगल पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा एड्स वाला। एड्स वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी। तो यहाँ पर आपकी जो एडवर्टाइजिंग की आईडी रहती है जहाँ से आपकी एडवर्टाइजिंग रन करती है वो यहाँ पर आईडी आपको शो हो जाएगी। तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से इस आईडी को आपको जो है डिलीट कर लेना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर ये आईडी डिलीट हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर आपकी जो एड्स रहेगी वो बंद हो जाएगी, ठीक है। एक यहाँ पर एक स्टेप है। सेकंड स्टेप मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, मैनेज your Google account का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर होगा डेटा एंड प्राइवेसी, इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए और उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। जैसे स्क्रॉल करेंगे उसके बाद एक तो माई एड सेंटर ये वाला ऑप्शन होगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पर ये ऊपर की साइड में यहाँ से आपको ऑन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ से ये ऑन है तो इसके ऊपर क्लिक करके इसे यहाँ से आपको ऑफ करना है। तो उसके लिए नीचे की साइड में टर्न ऑफ वाला ऑप्शन शो हो रहा होगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और उसके बाद इसे यहाँ से ऑफ कर लीजिए, ठीक है। अब जैसे इसे ऑफ करेंगे उसके बाद यहाँ पर एड सेंटर बंद हो जाएगा। तो ये दो स्टेप कंप्लीट होगी। अब तीसरा स्टेप मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर लास्ट वाला, इसके ऊपर क्रोम वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। अब जैसे क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे उसके बाद सबसे ऊपर की साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे सेटिंग पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो हो रहा होगा साइट सेटिंग, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। साइट सेटिंग ओपन होने के बाद स्क्रॉल कीजिए, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे उसके बाद देखेंगे थर्ड पार्टी कुकीज़, इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको जो है ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज़ इस वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। थर्ड पार्टी जो कुकीज़ रहती है वो यहाँ पर आपको ब्लॉक कर देना है, जिससे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के पास आपका डेटा नहीं जाएगा और आपको जो है एड शो नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन होगा पॉपअप्स एंड रिडायरेक्ट्स, तो ये वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद देखते हो पॉपअप एंड रीडायरेक्ट्स का जो ऑप्शन है इसे भी यहाँ से आपको ऑफ कर देना है, ठीक है, जिससे पॉपअप्स जो एड्स होती है रीडायरेक्ट होने पर वो भी यहाँ पर आपको जो देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस कंप्लीट आप कर लीजिए, स्टेप तीनों स्टेप कर लीजिए, आपके फ़ोन में जो भी ऐड आ रही होगी वो कंप्लीट तरीके से यहाँ पर जो है बंद हो जाएगी।